Good morning students. आज हम नया चैप्टर करेंगे मात्राएँ। आज मैं आपको मात्राओं के बारे में बताऊँगी। व्यंजनों के पूर्ण व सही उच्चारण के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है। व्यंजनों के साथ स्वर अपने मूल रूप में मीन्स एज it is नहीं लिखे जाते हैं। व्यंजनों के साथ स्वरों के चिन्ह ही लिखे जाते हैं और ये चिन्ह ही मात्रा कहलाते हैं। जैसे अब ये दो पिक्चर्स हैं, इनमें देखो एक है चिड़िया और एक है गुड़िया। यदि हम चिड़िया को ऐसे लिखते हैं, हमने स्वर लगा दिया है व्यंजन के साथ, देखो च च छोटी ई ड छोटी ई य आ। हमने चिड़िया को लिखा है ऐसे और इसी प्रकार से हमने गुड़िया को लिखा है ग ग के साथ उ, ड छोटी ई य और आ। इस तरह से शब्दों को लिखना, पढ़ना, बोलना और समझना मुश्किल है, इसलिए इन्हें हम इस प्रकार लिखते हैं। च च के साथ छोटी की मात्रा, ड ड के साथ छोटी की मात्रा, य य के साथ आ की मात्रा। तो हमने लिखा चिड़िया। इसी प्रकार से हमने गुड़िया को लिखा ग छोटा उ, ड ड के साथ हमने लगाई छोटी की मात्रा, य और आ की मात्रा। तो हमने लिखा गुड़िया। ऐसा करने से इसको पढ़ना व लिखना इजी और इफेक्टिव हो जाता है। तो इस प्रकार से देखो बच्चे, मात्रा की डेफिनेशन क्या हुई? व्यंजनों के साथ स्वरों को लिखे जाने के निश्चित चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। अब मैं आपको सभी स्वरों की मात्राएँ बताकर उनके चिन्ह बताती हूँ कि कौन से स्वर का कौन सा चिन्ह होता है। देखिए, ये मैं आपको बतला रही हूँ मात्रा का, स्वरों की कौन सी मात्रा होती है, कौन सा चिन्ह होता है। यहाँ मैं आपको एक क व्यंजन, मैंने एक क व्यंजन लिया है, उसमें मैंने सभी स्वरों की मात्राएँ लगाकर आपको बताया है। देखिए, अ अ स्वर की कोई मात्रा नहीं होती। क्यों? क्योंकि यह सभी व्यंजन में पहले से ही जुड़ा हुआ होता है। जैसे क क से हमने शब्द बनाया कमल।
आ आ श, आ स्वर की मात्रा होती है, देखिए बिल्कुल उसके सामने लिखी हुई है। और जब हम क में आ की मात्रा मिलाते हैं तो वो बन जाता है का। फॉर एग्जाम्पल हमने शब्द बनाया कान। छोटी ई, छोटी ई की मात्रा देखिए बिल्कुल उसके सामने लिखी हुई है। और जब हम क में छोटी ई की मात्रा मिलाते हैं तो वो बन जाता है की। इसकी साउंड कम आती है। तो इससे हमने शब्द बनाया किताब। बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा देखिए बड़ी ई के सामने लिखी हुई है। और जब हम क व्यंजन के अंदर बड़ी ई की मात्रा मिलाते हैं तो वो बन जाता है की। बड़ी ई की साउंड जो है थोड़ा लंबा जाती है। तो हमने शब्द बनाया कील। छोटा ऊ, छोटा ऊ की मात्रा देखिए बिल्कुल उसके सामने लिखी हुई है। और जब हम क में छोटे ऊ की मात्रा मिलाते हैं तो वो बन गया कु। इसमें साउंड कम आती है। तो हमने इसे शब्द बनाया कुत्ता। बड़ा ऊ, बड़े ऊ की मात्रा बड़े ऊ के सामने लिखी हुई है बिल्कुल। और जब हम क में बड़े ऊ की मात्रा मिलाते हैं तो वो बन गया कू। इसकी साउंड छोटे ऊ से लंबी जाती है। देखिए शब्द हमने बनाया कूदना। री ऋषि, री ऋषि की मात्रा देखिए इसके सामने लिखी हुई है और री ऋषि की मात्रा हमेशा हर व्यंजन के नीचे लिखी जाती है। क में हमने री ऋषि मिलाया तो वो बन गया क्री और इससे हमने शब्द बनाया कृष्ण। ए, छोटी ए से एडी, इसकी मात्रा सामने लिखी हुई है। क में ए की मात्रा मिलाने से बनता है के, इससे हमने शब्द बनाया केला। ऐ ऐनक, ऐ ऐनक की मात्रा है, हमने इसके साम इसके सामने लिखी हुई है, इसमें दो मात्राएँ आती हैं। क में ऐ की मात्रा मिलाने से बन जाता है कई, इससे हमने शब्द बनाया कैसा। ओ ओखली, ओ ओखली की मात्रा, ओ की मात्रा बिल्कुल उसके सामने लिखी हुई है। क में ओ मिलाने से बन गया को और हमने शब्द बनाया कोयल। औ, औ औरत, इसकी मात्रा सामने दी हुई है औ के। क में औ की मात्रा मिलाने से बन गया कौ और इससे हमने शब्द बनाया कौवा और इसको हम कोआ बोलते हैं।
स्वर हमारे ग्यारह होते हैं और मात्राएँ दस। क्यों? क्योंकि अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती। मैंने सभी मात्राएँ आपको क व्यंजन में लगाकर दिखाई हैं और प्रत्येक मात्रा के साथ उनका सही उच्चारण भी बताया है। इसी प्रकार से आप अन्य व्यंजनों के साथ प्रत्येक मात्रा का अभ्यास अवश्य करें। अब मैं आपको बताती हूँ मात्राओं से संबंधित कुछ विशेष बातें जिन्हें हमें ध्यान में रखना ज़रूरी होता है। आ, बड़ी ई, ओ व औ की मात्राएँ व्यंजन के पीछे लगती हैं। छोटी ई की मात्रा व्यंजन के आगे लगती है। छोटा उ, बड़ा उ और री ऋषि की मात्राएँ व्यंजन के नीचे लगती हैं। ए व आई एनक की मात्राएँ व्यंजन के ऊपर लगती हैं। मैंने आपको अभी क्या बताया कि उ और बड़ा उ की मात्राएँ हर व्यंजन के नीचे लगती हैं, लेकिन र एकमात्र ऐसा व्यंजन है <clears throat> जिसमें उ और बड़े उ की मात्रा उसके बीच में लगती है। वो कैसे लगती है, मैं आपको बताती हूँ उदाहरण देकर। देखिए, रुपया, र के बीच में लगी है उ की मात्रा। रुचि, रुक, रुकना, ये जो मात्राएँ हैं ये र में छोटे उ की मात्रा है। अब मैं आपको बताती हूँ बड़े उ की मात्रा। देखिए, रूमाल, रूप, रूपा, रूठना, ये है र के अंदर बड़े उ की मात्राएँ। आशा है आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलिए थोड़ा सा इसका हम अभ्यास कार्य कर लेते हैं। मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछती हूँ। हाँ जी, यस। स्वर में डैश मात्राएँ होती हैं। यस, दस। स्वर में दस मात्राएँ होती हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि स्वर गिनती में ग्यारह होते हैं, लेकिन अस्वर की कोई मात्रा नहीं होती, इसलिए स्वर में कुल मात्राएँ कितनी हुई? दस। नेक्स्ट, छोटी ई की मात्रा व्यंजन से डैश आती है।
पहले। यस, छोटी ई की मात्रा ही एक ऐसी है जो हमेशा व्यंजन से पहले लगती है। यस, अब मैं आपसे कुछ राइट रॉन्ग पूछती हूँ। यस, अस्वर की कोई मात्रा नहीं है। यस, दिस इज राइट. जैसा कि मैंने आपको बतलाया था अभी, अ जो है हर व्यंजन में जुड़ा हुआ होता है, इसलिए उसकी कोई मात्रा नहीं होती। री ऋषि की मात्रा व्यंजन के ऊपर लगती है। नो, क्योंकि री ऋषि की मात्रा हमेशा व्यंजन के नीचे लगती है। यस, तो ये हमारा मात्राएँ चैप्टर कंप्लीट होता है। आशा है आप सबको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यस, धन्यवाद।